Hello students, I am doctor Aarti और मैं आपकी फैकल्टी हूँ pw nursing wallah पे and I will be teaching you pediatric nursing and nutrition. तो आज हम अपना सबसे पहला टॉपिक शुरू करते हैं pediatric nursing का। इस टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं बस आप लोगों से इतना बोलना चाहूँगी कि pediatric nursing बच्चों से रिलेटेड ब्रांच है, बहुत ही ईजी ब्रांच है, बट आपको उसे कोरिलेट करके पढ़ना है। जितना आप लोगों के लिए जानना ज़रूरी है हम उतना ही पढ़ेंगे। प्लस जब भी मैं कुछ आपको बता रही हूँ ट्राई टू कोरिलेट। आप जहाँ वार्ड्स में काम कर रहे हैं, nursing, नर्सरीज में काम कर रहे हैं, वहाँ पे उस चीज़ को कोरिलेट करेंगे तो आपको झटझट pediatric nursing आ जाएगी। तो अब पूरा ध्यान लगा के जो हम पढ़ रहे हैं क्लास में ही याद करके जाते हैं। कुछ एमसीक्यूज हैं इनमें, वो एमसीक्यूज करेंगे and this topic would be finish for you. तो हम स्टार्ट करते हैं growth and development से, जो हमारा पहला टॉपिक है। आज हम जानेंगे कि growth and development की डेफिनेशन क्या होती है, लॉज क्या हैं and what is exactly anthropometric measurements, यानी हाइट, वेट और सब। तो सबसे पहले हम डेफिनेशंस पे आ जाते हैं। We'll start with the definition of growth. Simple है, ग्रोथ का मतलब किसी भी चीज़ का बढ़ना, मल्टीप्लिकेशन ऑफ सेल्स। हमारी बॉडी में जितने भी सेल्स हैं उनका मल्टीप्लिकेशन होना इज ग्रोथ। ठीक है, मैं इधर लिख देती हूँ। तो मल्टीप्लाई हो रहे हैं सेल, तो कहाँ कहाँ बढ़ते बढ़ सकता है बच्चा? हाइट बढ़ना बच्चे की। ठीक है, तो एग्जाम्पल क्या है, इसे किस पैरामीटर्स से नापेंगे? सेंटीमीटर्स, केजी, वेट बढ़ना बच्चे का। तो अल्टीमेटली कहने का मतलब क्या है कि this is a quantitative measurement, quantity से बेस्ड है। ठीक है, इट्स अ क्वांटिटेटिव मेजरमेंट। बढ़ गया बच्चा, हाइट बढ़ गई, वेट बढ़ गया, तो उसे हम बोलते हैं ग्रोथ। नेक्स्ट क्या है हमारे पास? Development. How do we define development? इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है। डेवलपमेंट क्या होता है? मैच्योरेशन ऑफ फंक्शंस, फंक्शंस का मैच्योर होना, मैच्योर होना is known as, maturation of functions is known as development. कहने का मतलब क्या है कि जैसे बच्चा पहले सिर्फ बैठ सकता था, अब खड़ा हो सकता है, दौड़ लगा सकता है, धीरे धीरे सीढ़ियाँ चढ़ सकता है, रस्सा कूदना शुरू करेगा, तो उसके फंक्शंस मैच्योर हो रहे हैं, तो उसे हम कहते हैं डेवलपमेंट। इसकी कोई क्वांटिटी नहीं है, ये क्वालिटेटिव मेजरमेंट है। तो this is a qualitative measurement. ठीक है, क्वालिटेटिव मेजरमेंट।
बच्चा पेन पकड़ रहा था पहले, उसके बाद उसने लाइन लगानी शुरू करी, सर्कल बनाना शुरू किया, लिखना शुरू कर दिया, तो बच्चे की डेवलपमेंट हो रही है। इस पे क्वेश्चन क्या आया था? Increase in the complexity. Word जो यूज हुआ था मैच्योरेशन की जगह वर्ड हुआ था use complexity. Increase in the complexity of cell functions is known as development. तो ये बात हुई डेफिनेशन की। What are the factors affecting growth and development? Quickly जानते हैं क्या-क्या फैक्टर्स हैं। सबसे पहले हमारे पास है हेरिडिटरी फैक्टर्स। हेरिडिटरी फैक्टर्स में हमारा आता है जेनेटिक मेकअप, जो हम कहते हैं बच्चे की हाइट, पेरेंट्स की हाइट जितनी है उतनी ही बच्चे की हाइट रहती है। बहुत बारी ओपीडी में पेरेंट्स आते हैं हमारे पास कि हमारा बच्चा तो मोटा हो नहीं रहा है। खुद तो पेरेंट्स इतने पतले पतले होते हैं और चाहते हैं बच्चा बहुत मोटा हो, तो this is not possible. This is the genetic makeup, उसी पे बच्चे की growth and development depend करती है। Colour of the eyes, these are few examples. Again hereditary और किस फॉर्म में इफेक्ट कर सकती है? जेनेटिक डिसऑर्डर्स। कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर्स हैं हमारे जो हमारे बच्चे के ग्रोथ और डेवलपमेंट में इफेक्ट करते हैं। For example to this is Down syndrome. ठीक है, जैसे जो डाउन सिंड्रोम है वो बच्चे का जन्म की बीमारी है, तो उसके कारण भी बच्चे का growth and development इफेक्ट होता है। So this is again a genetic problem. Next factor क्या इफेक्ट कर रहे हैं बच्चे को? एनवायरमेंटल। एनवायरमेंटल फैक्टर्स यानी बच्चा किस एनवायरनमेंट में बड़ा हो रहा है या पेट में बच्चे का क्या एनवायरनमेंट था। तो इसे दो में डिवाइड कर दिया है, प्रीनेटल, इसे दो में डिवाइड कर दिया है, प्रीनेटल एंड पोस्टनेटल। तो प्रीनेटल जब माँ के पेट में है बच्चा तो क्या-क्या दिक्कतें आ रही हैं। अगर माँ को कोई दिक्कत है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर लाइक डायबिटीज़, तो उस केस में बच्चे का ग्रोथ इफेक्टेड होता है। ठीक है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स। नेक्स्ट हमारे पास है कि जब बच्चा माँ के पेट में था, कोई ऑब्स्टेट्रिक दिक्कत हो रही है माँ को, लाइक हाइपरटेंशन, ऑब्स्टेट्रिक रिलेटेड दिक्कत हो रही है। थर्डली, मदर बार बार बीमार हुई थी, कोई फीवर हुआ था, कोई इन्फेक्शन हुआ था जब बच्चा पेट में था। ऐसे इन्फेक्शंस को हम टॉर्च इन्फेक्शंस बोलते हैं, जिनकी डिटेल हम लेटर पढ़ेंगे, बट ये भी growth and development में बच्चे को इफेक्ट करती हैं। फोर्थ, मदर ने कोई ऐसी ड्रग्स ली थी जो इफेक्ट कर रही हैं, लाइक झटकों के लिए, कन्वल्जन्स के लिए माएँ ड्रग लेती हैं, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स, जो कि बच्चे की ग्रोथ को इफेक्ट करती हैं। So these are the few prenatal factors जो इफेक्ट करते हैं। यहीं पे एक और हो जाता है, माँ का न्यूट्रिशनल स्टेटस कैसा है।
इंडिया में बहुत मदर्स हैं जो बिल्कुल जिनका न्यूट्रिशनल स्टेटस पुअर है, बैक टू बैक प्रेगनेंसीज हो रही हैं, बॉडी को रिकवर करने का टाइम नहीं मिल रहा, that again, uh, affect the growth of the child. Postnatal, इसके बाद है हमारे पोस्टनेटल फैक्टर्स। जब बच्चा पेट से बाहर आ गया तो क्या फैक्टर्स uh, इफेक्ट करेंगे growth and development को? तो बच्चे का न्यूट्रिशन इफेक्ट करेगा कि बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग मिली है क्या, बच्चे की कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग एडिक्वेट टाइम पे शुरू हो गई है क्या। एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग का मतलब कि ब्रेस्ट मिल्क बच्चे को पिलाया गया है only breast milk for first six months of life except for the medication that has been prescribed by the doctor. What is complementary feeding? After six months the feed which we start for the child, छः महीने के बाद जो हम ऊपर का खाना पिलाना शुरू करते हैं तो उसे कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग कहते हैं। अब दोनों में झोल होना, शुरू में माओ को लगता है कि गाय का दूध पिलाएंगे तो बच्चा ज़्यादा मोटा होगा और बाद में माओ को लगता है कि दूध लंबे समय पिलाएंगे तो ज़्यादा मोटा होगा। So either not done exclusive breast feeding और not started complementary feeding adequate time पे, तो ये पोस्टनेटल फैक्टर्स हैं। या बच्चा बार-बार ही बीमार होना, बच्चे का एनवायरनमेंट में क्या है कि, अ, डायरिया हो रहा है बच्चे को बार-बार, निमोनिया हो रहा है बच्चे को बार-बार, तो of course that would affect the growth and development of the child. Lastly हमारे पास ये फैक्टर्स लास्ट में बोल रहे हैं बट बहुत ज़रूरी है। First is emotional factor. Mother parents से बच्चों का जितना अच्छा कनेक्ट होता है उतना अच्छा बच्चा ग्रोथ डेवलप करता है। एंड, uh, इकोनॉमिकल फैक्टर्स, देखो मदर खाना खिलाना चाहती है, उसे पता है कि बच्चे को क्या खिलाना है, but the socio economic status is not allowing, so this is also very important factor. Next हम आते हैं पीरियड्स ऑफ ग्रोथ। इस पे क्वेश्चंस आते हैं आपके। सबसे पहले जान लेते हैं प्रीनेटल पीरियड क्या होता है। प्रीनेटल यानी जब बच्चा माँ के पेट में है, तो इसे तीन में डिवाइड किया है, zero to two weeks, three weeks to eight weeks and lastly nine weeks till birth. तो ज़ीरो टू टू वीक्स में बच्चा जब माँ के पेट में होते हैं तब बोलते हैं ovum. Three to eight weeks relate करते रहो, ज़ीरो टू टू वीक्स में हो गया ओवम, बाहर आ गया, थ्री टू, अ, अंदर ही है, थ्री टू एट वीक्स में बच्चा बड़ा हो रहा है, अंदर उसे बोल दिया embryo. Now nine weeks of birth तक उसे बोल देते हैं फीटस। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस आते हैं इस पे। अब इमेजिन करो बच्चे का जन्म हो गया, फिर हम क्या बोलते हैं? तो पोस्टनेटल पीरियड, अ, बोलते हैं इस पीरियड को। तो सबसे पहले बच्चे को हम बोलते हैं नियोनेटल पीरियड, जब बच्चा छोटा है, neonatal period, this is very important. Neonatal period हमारा एक्सटेंड करता है ज़ीरो से ट्वेंटी एट डे, अट्ठाईस दिन तक।
इसे हमने क्यों डिवाइड किया है? क्योंकि नियोनेटल पीरियड एक ऐसा पीरियड है जहाँ पे बच्चे की मोर्टेलिटी, बच्चे को इन्फेक्शन होने के चांस, बच्चे की मृत्यु होने के चांस बहुत ज़्यादा हैं, तो इसलिए बच्चे का हाई रिस्क होता है ऐसा बच्चा, तो उसे हमने नियोनेटल पीरियड बोल दिया है। इसे अगेन दो में डिवाइड किया गया है, early neonatal period and late neonatal period. Again 0 to 7 days is early neonatal period, जिसमें ज़्यादा बच्चे रिस्क के, आ, चांसेस होते हैं, and next is 7 to 28 days. So this is known as neonatal period. अब 28 डेज का हो गया बच्चा, अब क्या बोलेंगे बच्चे को, बच्चा और बड़ा हो रहा है, स्टोरी बनाते जाइए। नियोनेटल पीरियड के बाद आ जाता है इन्फेंट, उस बच्चे को हम बोलते हैं इन्फेंट। इन्फेंट कब तक बोलते हैं? 28 डेज के बाद एक साल की उम्र तक हम बोलते हैं पीरियड ऑफ इन्फेंसी। बहुत सारे आपके एमसीक्यूज में इन्फेंसी पे क्वेश्चंस होते हैं, इन्फेंसी ऑप्शंस में होता है। तो इन्फेंसी का मतलब है up to 1 year of age. Next आता है इन्फेंसी के बाद हमारा आता है टॉडलर पीरियड, सबसे नॉटीएस्ट पीरियड बच्चों का, जिसमें बहुत शैतान होते हैं बच्चे, वो पीरियड हमारा होता है 1 से लेकर 3 इयर्स तक का। अब आगे का कहानी बढ़ाते हैं, फिर बच्चों को हम स्कूल भेज देते हैं, प्री स्कूल भेज देते हैं, प्ले स्कूल आता है, प्री नर्सरी आता है, तो this is the period 3 to 6 years. फिर आ जाता है स्कूलिंग, है ना, बच्चा 6 साल का हमारा पहुंच जाता है फर्स्ट क्लास में, तो उसे बोल देते हैं school years. So this period is between 6 to 12 years. So infancy, toddler, pre school, school हमें याद रखना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि बार-बार ये हमारे पास ऑप्शंस में आते हैं। So it is very necessary कि हमें इनकी डेफिनेशन क्लियर हो। इसके बाद जब बच्चा होता है वो आ जाता है adolescent. This is again a troublesome period for the parents, बड़ा परेशानी वाला पीरियड होता है। इसे अगेन डिवाइड किया गया है early adolescent period, middle adolescent period and late adolescent period. So what is early adolescent period? Early adolescent period is 10 to 13 years. Middle adolescent period is 14 to 16 years. And late adolescent period is 17 to 20 years. तो ये हो गया हमारा early, middle, late adolescent period. यहीं पे एक इम्पॉर्टेंट डेफिनेशन आती है जो कि बस क्वेश्चंस में आती है, एमसीक्यू फॉर्म में आती है कि how do you define perinatal period. Again ये डेफिनेशन क्यों बनाई गई है? मोर्टेलिटी डाटा, अ, कलेक्ट करने के लिए। ये पहले था 28 weeks to, uh, 7 days of life, अब इसे हमने कर दिया 22 वीक्स ऑफ जेस्टेशन। जब माँ के पेट में बच्चा 22 हफ्ते का है तब से लेकर 7 डेज आफ्टर बर्थ।
तो ये पीरियड हो गया पेरीनेटल पीरियड। तो बहुत बार क्वेश्चन आता है what is the definition of the perinatal period according to the latest W H O module. बाईस हफ्ते का अगर बच्चा होता है so there are the chances जहाँ पे हम बच्चे को बचा सकते हैं। तो बाईस हफ्ते से लेकर सात दिन का पीरियड जो बर्थ का होता है, बर्थ के बाद तक का होता है, उसे हम बोलते हैं पेरीनेटल पीरियड। लॉज क्या है ग्रोथ के, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चंस आए हुए हैं, ऐसे नहीं आया हुआ कि laws of growth, but questions आए हुए हैं। तो कंटिन्यूस प्रोसेस होता है, लगातार बच्चा बढ़ भी रहा है, लगातार उसके फंक्शंस भी बढ़ रहे हैं, so it is a continuous process. Period of maximum growth पे क्वेश्चन आया हुआ है, तो what are the period of maximum growth. तीन पीरियड हैं, एक तो जब फीटल लाइफ है, जब बच्चा माँ के पेट पे है। Second up to two years of age, पैदा होने के दो साल बाद तक। इसे कुछ लोग infancy पीरियड भी मानते हैं क्योंकि आपके ऑप्शंस में था what are the periods of maximum growth और ऑप्शन था infancy एंड एडोलेसेंट। तो एडोलेसेंट पीरियड या पीरियड ऑफ प्यूबर्टी, तो ये infancy and puberty are the periods of maximum growth. तो इसे स्टार मार्क कर लेंगे, periods of maximum growth, infancy, puberty. आगे क्या है laws of growth and development में, ग्रोथ और डेवलपमेंट दोनों केफेलोकॉडल होती हैं। कहने का मतलब क्या है कि ऊपर से नीचे तक, they are केफेलोकॉडल। पहले बच्चे का सर बढ़ता है, फिर बच्चे के पैर तक आते हैं। कहने का मतलब है पहले बच्चा गर्दन पकड़ता है, फिर बैठता है, फिर चलता है। तो ग्रोथ भी ऊपर से नीचे हो रही है, डेवलपमेंट भी ऊपर से नीचे हो रही है, केफेलोकॉडल। सेकंड है आपका जो हमारी ग्रोथ होती है वो हमारी होती है distal to proximal. Distal to proximal कहने का मतलब है कि बाहर से अंदर की तरफ, ये प्रॉक्सिमल होता है, ये डिस्टल होता है। तो ग्रोथ डिस्टल टू प्रॉक्सिमल होती है। पहले हैंड और फिंगर्स बढ़ती हैं, then हमारे ऊपर की मसल्स इंक्रीज होती हैं। तो ये इसका एक फॉर्मूला है लर्न करने का, निमोनिक है G D P, growth is distal to proximal. ये याद रखना है, एमसीक्यूज में ट्रू एंड फॉल्स के फॉर्म में आता है। नेक्स्ट is हमारा डेवलपमेंट। कॉन्ट्ररी टू that जो डेवलपमेंट होती है वो हमारी होती है प्रॉक्सिमल टू डिस्टल। कहने का मतलब है कि बच्चा पहले, अ, हाथ ऊपर उठाता है, पहले ऐसे ऐसे करना सीखता है, बाद में बच्चा पेन पकड़ के लिखना सीखता है। तो प्रॉक्सिमल मसल्स की डेवलपमेंट पहले हुई है, डिस्टल मसल्स की डेवलपमेंट बाद में हुई है। तो ये इंपॉर्टेंट है, प्रॉक्सिमल टू डिस्टल होती है डेवलपमेंट। नेक्स्ट हमारा इसमें आता है कि जो डिफरेंट टिश्यूज होते हैं वो डिफरेंट टाइम पे ग्रो करते हैं, डिफरेंट पेस पे ग्रो करते हैं। इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो सबसे पहले अगर हम ब्रेन का एक रफ चार्ट बनाएं So this is the growth of the brain. तो ये दो साल की उम्र तक 90% इसकी ग्रोथ हो जाती है। तो जब बच्चे का जन्म होता है तो वो एडल्ट ब्रेन के 65 टू 70% ऑफ द एडल्ट ब्रेन। जब बच्चा पैदा होता है the child is 65 to 70% of the adult brain. बड़े ब्रेन से उसका इतना ही ग्रोथ हुआ होता है। फिर मैक्सिमम ग्रोथ दो साल के अंदर अंदर हो जाता है। इधर भी आपको ऑप्शंस में infancy था तो आंसर infancy होगा। जब बच्चा एक साल का होता है उसके ब्रेन का साइज डबल हो जाता है, डबल्स। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। At what age the brain size is double as the adult size, at what age the growth of the child brain doubles, तो वो है one year of age. Next है गोनाडल ग्रोथ। अगेन ये हमें पता है गोनाड्स की ग्रोथ होती है मैक्सिमम प्यूबर्टी पे। ओके, तो अब हम देख रहे थे गोनाड्स की ग्रोथ कब होती है। Gonads is your, uh, female and male sexual organs. तो गोनाड्स की ग्रोथ हमारी मैक्सिमम होती है in the period of adolescence. तो यहाँ से नीचे नीचे होता है और ये चार्ट ऐसे ग्राफ ऊपर चला जाता है। तो this is the age after which puberty, जब गोनाडल ग्रोथ शुरू हो जाती है। तो आपसे ग्राफ के बेसिस पे भी क्वेश्चन आ सकता है और इन जनरल भी क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट हमारा आता है लिम्फ टिश्यूज की ग्रोथ कब बढ़ती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लिम्फॉइड टिश्यू से हम क्या समझते हैं, टॉन्सिलर ग्रोथ जो होती है। बहुत बारी बच्चे आते हैं फोर टू एट पीरियड, uh, ईयर्स के बीच में बच्चों की सबसे ज़्यादा टॉन्सिल्स बढ़े हुए होते हैं। तो इट डजेंट मीन कि उसे सर्जरी की ज़रूरत है, ठीक है, क्योंकि यही पीरियड है मैक्सिमम लिम्फॉइड ग्रोथ का। क्या पीरियड है? फोर से आठ साल, चार से आठ साल। Four to eight years is the period of maximum lymphoid growth, ठीक है। इस वक्त ही टॉन्सिल्स की कंप्लेन के साथ बच्चे आते हैं, तो दैट डजेंट मीन कि तुरंत हमें सर्जरी कर देनी चाहिए, ठीक है। तो पीरियड ऑफ लिम्फॉइड ग्रोथ। फिर muscle and mass, muscle mass and fat आता है। तो again this is the period puberty पे बढ़ता है। मस, मसल, लीन मसल मास भी प्यूबर्टी पे बढ़ता है एंड अगेन फैट्स भी प्यूबर्टी में बढ़ते हैं। बट दोनों में क्या डिफरेंस होता है? लीन मसल मास मेल्स में ज़्यादा जल्दी बढ़ता है, फैट्स या एडिपोज टिश्यू फीमेल्स में ज़्यादा जल्दी बढ़ते हैं। तो हमारे डिफरेंट पीरियड्स ऑफ ग्रोथ हो गए जिस पे क्वेश्चन हमारा ब्रेन पे आया हुआ है। Maximum growth is in infancy, double the size of birth is by one year, and again gonads की ग्रोथ हो गई, लिम्फॉइड टिश्यू की ग्रोथ हो गई, मसल मास और, अ, फैट्स की ग्रोथ हो गई। नेक्स्ट आ जाते हैं एंथ्रोपोमेट्री। बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल अब ध्यान से सुनेंगे सारे एक एक चीज़। वेट, Average weight of a child at birth कितना होता है? 2.4 टू 4 केजी। तो ये आया हुआ है क्वेश्चन, इसमें आपके पास ऑप्शंस में 2.5 केजी था, तो that is the correct answer. Now average length कितनी होती है बच्चे की, एवरेज लेंथ कितनी होती है जन्म पे? 48 टू 50 सेंटीमीटर। तो अगेन इस पे क्वेश्चन आया हुआ था, 50 सेंटीमीटर ऑप्शंस में था, तो 50 सेंटीमीटर्स। नेक्स्ट होता है हेड सर्कमफ्रेंस कितना होता है बच्चे का? 33 टू 35 सेंटीमीटर्स। ठीक है, इस पे आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे कैसे बढ़ता है, इस पे क्वेश्चंस आए हुए हैं। नेक्स्ट आता है chest circumference. Chest circumference is around 31 to 32 centimetre, 33 centimetres. It is around about 3 centimeters less than the, uh, head circumference. Head circumference से 3 सेंटीमीटर लेस होती है, तो अराउंड अबाउट 31 टू 33 सेंटीमीटर होती है। इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है। क्वेश्चन क्या आता है, at what age, at what age head circumference और चेस्ट सर्कमफ्रेंस सेम होते हैं। हेड सर्कमफ्रेंस, चेस्ट सर्कमफ्रेंस कौन सी एज पे सेम होते हैं? 9 टू 12 मंथ्स था ऑप्शन में। सो ये हम स्टार मार्क कर लेते हैं। 9 टू 12 मंथ्स पे हेड सर्कमफ्रेंस और चेस्ट सर्कमफ्रेंस सेम हो जाता है, उसके बाद चेस्ट सर्कमफ्रेंस ज़्यादा बड़ा होता है। नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं weight measuring instruments. Picture based questions आजकल बहुत आ रहे हैं। So this is the simple electronic weighing machine जो हम अपनी ओपीडीज में यूज़ करते हैं। यहाँ पे इन्फेंट का वेट करते हैं, यहाँ पे बच्चों को खड़ा करके वेट करते हैं। ये अगेन हमारा डिजिटल, अ, वेइंग मशीन है, ये हमारी न्यूबॉर्न नर्सरीज में देखने को मिलता है जहाँ पे हम वेट करते हैं। And this is our simple machine, electronic machine, जिस पे हर रोज़ सुबह हम घर पे खड़े होकर वेट करते हैं। तो this is simple electronic, uh, this is simple manual electronic machine. Next आता है, ये पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन है जो आया हुआ है, इसे क्या बोलते हैं? ये आंगनवाड़ी में यूज होता है। इधर आपका विंग, इधर से इंडिकेट होता है वेट, और इस पे बच्चे को बिठा देते हैं। ब-, को-, कई बारी और डिवाइसेस होती हैं लटकाने के लिए, तो इसे दो टर्म्स यूज करते हैं इसके लिए, ईदर सॉल्टर स्केल, अगेन इस पे क्वेश्चन आया हुआ है, उसमें ऑप्शन में सॉल्टर स्केल था, या फिर इसे स्प्रिंग बीम बैलेंस भी बोलते हैं, स्प्रिंग बीम बैलेंस। ओके, दोनों चीज़ों पे क्वेश्चन आए हुए हैं तो ये याद रखेंगे, स्प्रिंग बीम बैलेंस या फिर सॉल्टर स्केल। नेक्स्ट चलते हैं, अब न्यूबॉर्न पीरियड टिल infancy में वेट का क्या-क्या होता है। Again question, uh, this was there as a part of question. Up to 3 months चाइल्ड का कितना वजन बढ़ता है, बच्चे का कितना वजन बढ़ता है? Up to 3 months 25 to 30 grams per day the child increases in weight per day. ठीक है, 25 to 30 grams per day, option में tw-, अ, 30 था तो 30 grams per day each day up to 3 months. फिर उसके बाद up to 1 year 400 grams per week, 400 grams per week बच्चे का वजन बढ़ता है। तो याद रखना, ये क्वेश्चन आ चुका, स्टार मार्क कर देते हैं। 30 ग्राम्स पर डे आंसर था कि how what is the, uh, weight gain of a child in the first 3 months, so 30 grams per day. Again up to 1 year it is 400 grams per week. ये सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं कि बच्चे का वजन डबल कब होता है। डबल होता है 1 ईयर की एज पे, ओ सॉरी डबल होता है, बच्चे का वजन डबल होता है 5 मंथ्स की एज पे। बच्चे का वजन ट्रिपल होता है 1 ईयर की एज पे, 4 टाइम्स होता है 2 इयर्स की एज पे, 5 टाइम्स होता है 3 इयर्स की एज पे, फिर उसके बाद 6 टाइम्स होता है 5 इयर्स पे, 7 टाइम्स होता है 7 इयर्स पे, 10 टाइम्स होता है 10 इयर्स पे। सिंपल। तो क्वेश्चन इस फॉर्म में आता है कि अभी बच्चे का वजन, अ, 2.5 किलो है तो 5 महीने पे कितना होगा, अभी 2.5 किलो है तो 2 साल पे कितना होगा। तो ये हमें लर्न करने हैं। डबल हो जाता है 5 महीने पे, 3 गुना हो जाता है 1 साल पे, 4 गुना 2 साल पे। इस पे क्वेश्चन आए हुए हैं, ट्रिपल पे, ट्रिपल्स पे क्वेश्चन आए हुए हैं। बाकी 5 टाइम्स होता है 3 इयर्स, इधर तक तो याद रखना ही रखना है। उसके बाद 6 टाइम्स 5 इयर्स पे, 7 7 10 10, ठीक है। ये हो गई वेट के बारे में बातें। अब आते हैं लेंथ। नेक्स्ट हम आ जाते हैं हाइट पे, हाइट या लेंथ। तो ये इंस्ट्रूमेंट्स हैं। सबसे पहले हम डिफरेंस जान लेते हैं कि हम लेंथ और हाइट दो टर्मिनोलॉजीज क्यों यूज़ कर रहे हैं। तो जो 2 साल से कम के बच्चे होते हैं उसमें बच्चे को हम खड़ा करके हाइट नहीं ले सकते, तो उसे बोलते हैं लेंथ। इसके लिए दूसरी टर्मिनोलॉजी जो यूज़ होती है वो होती है रिकम्बेंट हाइट। रिकम्बेंट हाइट यानी लेट के हाइट। देर आर बच्चे जो हमारे एन आई सी यू में हैं या आई सी यू में बच्चे एडमिट हैं जो लेट के हाइट जिनकी लेनी पड़ती है, तो उस केस में हम बोलते हैं रिकम्बेंट हाइट। जब भी लेट के हाइट लेते हैं तो स्पाइन पूरी खुली होती है, खड़े होकर हाइट लेते हैं तो इंटरवर्टिब्रल डिस्टेंस कम हो जाता है। तो ऑब्वियसली रिकम्बेंट हाइट हमेशा ज़्यादा होती है स्टैंडिंग हाइट से। So recumbent height is around about 0.7 centimeter more than the standing height.
अब क्वेश्चंस आए हुए हैं इमेज बेस्ड, दोनों पे आए हुए हैं। सो, इसे बोलते हैं हम इन्फेंटोमीटर। इसे क्या बोलते हैं? इन्फेंटोमीटर। इसमें बच्चे को लिटा के हाइट लेते हैं। एक एंड इसका फिक्स्ड होता है, ये फिक्स्ड एंड है इसका, और एक एंड इसका मूविंग होता है। बच्चे का हेड इधर टच करते हैं, सीधा लेटाते हैं, घुटनों को दबाते हैं और इसे मूव करते हैं till the sole of the child, तो वो हमारी हाइट आ जाती है, सो लेंथ आ जाती है। तो ये है इन्फेंटोमीटर। इसे क्या बोलते हैं? दिस इज हमारा स्टेडियोमीटर। ये हमारे सारे उसमें होता है, वार्ड्स में भी होता है, अगेन ओपीडीज में भी होता है। तो इधर बच्चा सीधा खड़ा होता है। क्या-क्या बच्चे का टच होना चाहिए? ऑसिपुट टच होना चाहिए, शोल्डर प्लेट टच होनी चाहिए, बटक्स टच होनी चाहिए और हील्स टच होनी चाहिए। जूते चप्पल बच्चे ने नहीं पहने होने चाहिए। गर्ल्स हैं तो हाई पोनी टेल्स जिन्होंने बनाई होती है वो खुलवा देनी चाहिए। एंड बच्चे को एक फ्रैंकफर्ट प्लेन में देखना है। फ्रैंकफर्ट प्लेन की हम डेफिनेशन जान लेते हैं। फ्रैंकफर्ट प्लेन क्या होता है? जब भी हाइट लेते हैं उधर एक टर्मिनोलॉजी आती है Frankfurt plane. So what is Frankfurt plane? External, uh, external auditory meatus जो है उससे अगर एक सीधी लाइन डाली जाए to the lower ridge of the orbit, उसे फ्रैंकफर्ट प्लेन बोलते हैं। तो बच्चा इस फ्रैंकफर्ट प्लेन में देखना चाहिए, इधर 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 ऊपर नीचे नहीं देखना चाहिए। तो the child should be seeing in a Frankfurt plane. अब बर्थ पे हमने डिस्कस कर लिया था फिफ्टी परसेंट हो-, अ, फिफ्टी सेंटीमीटर होती है। Then fifty percent increase from birth, ये क्वेश्चन आया हुआ है at what age height birth के फिफ्टी परसेंट इंक्रीज हो जाती है। तो इसका फिफ्टी परसेंट कितना है? ट्वेंटी फाइव। तो fifty plus twenty five, seventy five centimetre height कब हो जाती है बच्चे की? ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये होती है एक साल की उम्र पे। तो एक साल की उम्र पे at one year of age the height becomes seventy five centimetre, that is fifty percent increase from the birth. Double कब होती है हाइट? फोर इयर्स पे। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है कि हाइट डबल्स एट फोर इयर्स, तो पचास का डबल सेंचुरी सौ, तो बच्चा सौ सेंटीमीटर का हो जाएगा, ठीक है, at four years of age. Triple कब होती है? तो ट्रिपल यानी इंटू थ्री कर देते हैं, तो यानी बारह साल, ट्वेल्व इयर्स ऑफ एज पे हाइट ट्रिपल हो जाती है, यानी वन फिफ्टी सेंटीमीटर, ठीक है। तो डबल होती है चार साल पे, ट्रिपल होती है बारह साल पे, and increase fifty percent from birth वो होती है वन ईयर ऑफ एज पे। ये हमें याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इधर एक बात और कर लेते हैं कि हाइट की इंक्रीज की वेलोसिटी क्या है।
तो अप टू वन ईयर तो हमारी हो गई हाइट वेलोसिटी की बात करते हैं, इसकी हम आगे भी बात करेंगे मेरे फ्यूचर लेक्चर्स में, बट क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आए हुए हैं तो हम इधर बात कर लेते हैं। तो इनिशियली वन ईयर तक कितनी बढ़ रही है? ट्वेंटी फाइव पर ईयर, देख ली हमने, ये तो पचास से पचहत्तर हो गई, twenty five centimetre per year. Question इधर आया हुआ है कि टू टू टेन ईयर्स में कितनी बढ़ती है हाइट, तो four to six centimetre per year. इसमें क्वेश्चन आया था कि छः साल पे क्या होती है वेलोसिटी, डिफरेंट डिफरेंट एजेस आई थी, बट वो सारी दो से दस साल के बीच में थी, तो इधर फोर टू सिक्स सेंटीमीटर होती है। अगेन हमारा नेक्स्ट प्यूबर्टी पे आता है एक और ग्रोथ स्पर्ट, जब हाइट तेज़ी से बढ़नी शुरू होती है तो तब हमारी दस से बारह सेंटीमीटर हाइट बढ़ती है बच्चों की। तो ये हम एक स्टोरी की तरह पढ़ते रहेंगे यार, बच्चा पचास सेंटीमीटर का था, चार साल पे सौ का हो गया, बारह साल पे एक सौ पचास का हो गया। शुरू में हाइट तेज़ बढ़ती है, बीच के पीरियड्स में थोड़ी रुक जाती है, प्यूबर्टी पे फिर से बच्चा हाइट खींचता है। नेक्स्ट अगला हम आते हैं हेड सर्कमफ्रेंस पे। तो हेड सर्कमफ्रेंस क्या होता है? सर का माप फ्रॉम सुप्रा ऑर्बिटल रिज, आंखों के ऊपर से लेके पीछे ऑसिपिटल प्रोट्यूबरेंस तक। इंस्ट्रूमेंट क्या होता है जिससे हम नापते हैं? नॉन स्ट्रेचेबल मेजरिंग टेप, जो हम डेली रूटीन में बहुत चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, तो it is non stretchable measuring tape. कितना होता है बर्थ पे हेड सर्कमफ्रेंस? ये हमने पढ़ा था। बर्थ का हेड सर्कमफ्रेंस हमारा होता है thirty three to thirty five centimetre, which is more than the chest circumference. First three months में कैसे ग्रोथ होता है? टू सेंटीमीटर पर मंथ, ये हमें याद रखना है क्योंकि वो पूछ लेगा कि छः महीने पे हेड सर्कमफ्रेंस कितना है, तो तीन महीने यानी टू इंटू थ्री सिक्स, इसमें आप सिक्स ऐड कर दो, थर्टी थ्री प्लस सिक्स, तो थर्टी फोर प्लस सिक्स कर दो, तो around about forty two forty two centimetre हमारा हो जाएगा सिक्स मंथ्स पे। तो ये क्वेश्चन आया हुआ है कि सिक्स मंथ्स पे हेड सर्कमफ्रेंस कितना होता है, ठीक है। फिर three to six months growth कम हो जाती है, ये हो जाती है वन सेंटीमीटर पर मंथ और फिर zero point five centimetre per month. So this is the entire कहानी for head circumference. Non stretchable measuring tape से thirty three to thirty five centimetre at birth, two centimetre per month बढ़ता है, फिर वन सेंटीमीटर, फिर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो कहीं पे भी पूछ सकते हैं कि छः महीने पे कितना है, चालीस से बयालीस, ठीक है, वो हमने कैलकुलेट करना सीख लिया। Chest circumference we already studied, non stretchable measuring tape से लेते हैं। बर्थ का जो हमारा चेस्ट सर्कमफ्रेंस होता है एट बर्थ, ये thirty one to thirty three centimetre होता है। फिर वन ईयर पे या नाइन टू ट्वेल्व मंथ्स पे chest circumference is equal to head circumference, and after one year chest circumference is more than head circumference. Finish story. Next हम आते हैं बीएमआई पे। ये वाला जो एंथ्रोपोमेट्रिक मेजरमेंट है ये पाँच साल से बड़े बच्चों में लेते हैं। How do we take BMI? BMI होता है BMI is defined as weight in kg upon height in meter cube, in meter square, sorry, height in meter square. So BMI is weight in kgs and height in meter square. तो ये हो गया BMI. BMI के चार्ट्स होते हैं। BMI क्यों लेते हैं? बेसिकली ओबेसिटी डिफाइन करने के लिए लेते हैं। तो ओबेसिटी कैसे उन चार्ट्स पे होती है? More than one standard deviation is overweight, two standard deviation से ज़्यादा ओबेसिटी, टू सेंटीमीटर स्टैंडर्ड डिविएशन से कम थिननेस और सीवियर थिननेस माइनस वन। तो obesity more than two standard deviation, overweight more than one uh, standard deviation, thinness less than one standard deviation, severe thinness is less than minus one standard deviation. ये इक्वलेंट हमारे एडल्टहुड uh, में आते हैं, but this is the charts which we use. तो बी एम आई चार्ट्स यूज करते हैं, कोई डेफिनेटिव कट ऑफ नहीं होता है। सो नेक्स्ट हम आते हैं upper segment lower segment ratio में। तो अपर सेगमेंट हम कैसे मेजर करते हैं? Upper segment is measured from vertex, यानी हेड पे ऊपर वर्टेक्स टू प्यूबिक सिम्फाइसिस। तो वर्टेक्स टू प्यूबिक सिम्फाइसिस होता है अपर सेगमेंट। हाइट में से अपर सेगमेंट को माइनस कर लेंगे तो उसे बोलते हैं लोअर सेगमेंट। हाइट में से माइनस कर लेंगे, height subtracted from upper segment is equal to lower segment. इसकी रेशो जाननी क्यों ज़रूरी है, upper segment lower segment ratio? क्योंकि ये हमारी ना डिफर करती है, जैसे जैसे बच्चा बढ़ता है ये डिफर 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 करती रहती है। तो सबसे पहले एट बर्थ स्टार्ट, तो एट बर्थ पे देखते हैं, बर्थ पे हमारी upper segment lower segment ratio कितनी होती है? It is one point seven is to one, one point seven is to one. फिर उसके बाद हमारी थ्री uh, इयर्स पे कितनी होती है? One point three is to one, and upper segment lower segment equal हो जाती है at seven to ten years. इसकी क्या इंपॉर्टेंस है? एक तो इसमें ट्रू एंड फॉल्स आया था, धड़ कब बढ़ता है बच्चे का, ट्रंक ग्रोथ कब होती है। तो हम जनरली बोलते हैं ना जब बच्चा छोटा होता है तो उसका धड़ बढ़ता है, तो यानी टॉडलर एज ग्रुप में बच्चे का ट्रंक ग्रोथ हो रही है। तो trunk grows more in toddler and pre school children. Similarly next हम बोलते हैं कि लिम्स कब बड़े हो रहे हैं, बच्चे के लिम्ब ग्रोथ कब हो रही है। तो लिम्ब ग्रोथ ज़्यादा होती है ड्यूरिंग द स्कूल एजेस। हम बोलते हैं ना बढ़ रहा है, बच्चे की हाइट बड़ी हो रही है, तो वो स्कूल ईयर्स में होती है। तो इसमें क्वेश्चन क्या था, which of the following is false. तो फॉल्स में आंसर था trunk grows more during school years. No, the trunk grows, धड़ बच्चे का टॉडलर में बढ़ता है, प्री स्कूल में बढ़ता है, और जो लिम्स होते हैं वो बच्चे के स्कूल ईयर्स में बढ़ते हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, कुछ बच्चों में जो होती है वो अपर सेगमेंट जो होती है बहुत ज़्यादा होती है लोअर सेगमेंट से, यानी पैर की ग्रोथ कम हो रही है। तो ये कौन से डिसऑर्डर्स हैं? Rickets, achondroplasia, very nice.
नेक्स्ट बोलते हैं कि बच्चे के धड़ छोटा रह गया पर हाथ पैर की ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो गई, तो व्हेन अपर सेगमेंट छोटी रह जाती है, लोअर सेगमेंट ज़्यादा बड़ी हो जाती है, तो वो किस डिसऑर्डर्स में होती है? मार्फन्स। ठीक है, मार्फन्स में जहाँ बच्चे के लिम्स ज़्यादा ग्रो हो जाते हैं as compare to the trunk, तो मार्फन सिंड्रोम हो गया। तो ये अपर सेगमेंट लोअर सेगमेंट हमें याद रखना है। वर्टेक्स से pubic symphysis upper segment, height से माइनस किया लोअर सेगमेंट, इक्वल होती है सेवन टू टेन ईयर्स पे। क्वेश्चन आया हुआ है ट्रंक बढ़ती है टॉडलर प्री स्कूल में, लिम्ब बढ़ते हैं स्कूल ईयर्स में। फिर उसके बाद आते हैं एज इंडिपेंडेंट क्राइटेरिया। बहुत बारी बच्चे आते हैं, माओ को एज नहीं पता होती, तो क्या करेंगे हम? बेसिकली ये क्राइटेरिया बनाए गए हैं जो एज इंडिपेंडेंट होते हैं। इस पे हमारा आया हुआ है what is this? Yes, this is Shakir's tape. इस पे क्वेश्चन आया हुआ है identify the instrument, this is Shakir's tape, जो कि पेरिफेरीज में यूज होती है बच्चे का मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस लेने के लिए। M U A C is mid upper arm circumference. अब मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस जब बच्चे का कैसे लेते हैं, इसकी मैं डेमोन्स्ट्रेशन देती हूँ। तो मिड होता है ऑलिक्रेनन प्रोसेस और इधर एल्बो पॉइंट के बीच का पॉइंट, तो इसे मेजर करते हैं, इसका मिड पॉइंट लेते हैं, बच्चे को हाथ नीचे रखने के लिए कहते हैं और मिड पॉइंट से मेजर करते हैं। क्यों इस क्राइटेरिया की इंपॉर्टेंस है? बिकॉज ये जनरली सिक्स टू फाइव ईयर्स में स्टैटिक होता है, तो मोस्टली ये हमारा six months to five years में generally it remains sixteen to seventeen centimetre. ठीक है, तो सिक्स मंथ्स टू फाइव ईयर में ये स्टैटिक रहता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया बन जाता है सैम, सीवियर एक्यूट मैलन्यूट्रिशन के बच्चों को जानने का। सीवियर एक्यूट मैलन्यूट्रिशन, सैम होता है सीवियर एक्यूट मैलन्यूट्रिशन। तो आंगनवाड़ी में जब बच्चे आते हैं जो कि बहुत पतले दुबले लग रहे होते हैं, तो आंगनवाड़ी वर्कर्स क्या करती हैं, इस मेजरिंग टेप की हेल्प से मिड अपर सर्कमफ्रेंस लेती हैं, मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस। तो जब तक ये इस वाले जोन में आ रहा है, येलो जोन में, यानी eleven point five, eleven point five to twelve point five centimetre, so ये मॉडरेट मैलन्यूट्रिशन कहलाता है। लेस देन 11.5 सेंटीमीटर क्राइटेरिया है सीवियर एक्यूट मैलन्यूट्रिशन डायग्नोज करने का मिड अपर आर्म की हेल्प से, mid upper arm circumference. More than this is normal. So इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं कि ये शाकिर टेप है, इसका यूज क्यों होता है M U A C mid upper arm circumference लेने के लिए। सैम का क्या क्राइटेरिया है मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस का? लेस देन 11.5 सेंटीमीटर। ठीक है, और ये हम सिक्स मंथ से फाइव इयर्स में यूज़ करते हैं, सिक्स मंथ्स से नीचे यूज़ नहीं करते क्योंकि उसके लिए डाटा अभी हमारे पास इनकंसिस्टेंट है। फिर ये स्किन फोल्ड थिकनेस के लिए हब, इस पे भी पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आया हुआ है। इसे क्या बोलते हैं? ये हर्पिंडिन्स, हरपेंडेंस कैलिपर, ठीक है, हरपेंडेंस कैलिपर। कहाँ कहाँ लेते हैं हम ये स्किन फोल्ड थिकनेस? ट्राइसेप्स पे लेते हैं, बाइसेप्स पे लेते हैं, इंटरस्कैपुलर रीजन पे लेते हैं। अगेन ये कांस्टेंट होता है, मतलब इसका हमारा क्राइटेरिया है कि ये जो मोस्टली होता है ना, अगर 10 मिलीमीटर से नीचे जा रहा है तो बच्चा इज मैलनरिश्ड, मतलब तो बच्चे को प्रॉब्लम है, हमें चिंता करनी है। तो ये सिंपल अगेन जब बच्चे की एज नहीं पता होती तब ये यूज़ करते हैं। 10 मिलीमीटर से नीचे जा रहा है तो यानी हर्पेंडेंस कैलिपर इंडिकेट कर रहा है कि बच्चा मैलनरिश्ड है। अब आर्म स्पैन कैसे लेते हैं? Arm span outstretched hand, middle tip of the both the middle fingers से मेजर करते हैं। जनरली क्या होता है कि ये हाइट और आर्म स्पैन इक्वल हो जाते हैं टेन इयर्स ऑफ एज पे। Arm span and height equals at ten years of age. उसके बाद हाइट इक्वल हो जाते हैं एट टेन इयर्स। उसके बाद अगर आर्म स्पैन ज़्यादा होता है हाइट से, आर्म स्पैन ज़्यादा होता है तो ये हमने देख लिया हाइट से ज़्यादा है आर्म स्पैन, मार्फिन्स, जहाँ लिम्ब ज़्यादा ग्रो कर रहे हैं, तो ये है मार्फिन सिंड्रोम में। And where arm span is less than the height, again we know achondroplasia. Arm span less than height, limbs come grow कर रहे हैं, एकोंड्रोप्लेजिया या क्रेटिनिज्म, वेयर हाइट बच्चे ड्वार्फिज्म बोलते हैं, ठीक है, cretinism. So these are the reasons. So arm span है इक्वल टू हाइट हो जाता है दस साल पे। और इसे मेजर कैसे करते हैं? Tip of the middle finger, both the sides, outstretched hand. Arm span अगर ज़्यादा है हाइट से, यानी बच्चा जल्दी जल्दी ग्रो कर रहा है, बड़ा हाइट बाहर से ज़्यादा बड़ा हो रहा है लिम्स से, तो मार्फिन्स। और अगर आर्म स्पैन छोटा है या हाइट से, यानी लिम्स कम ग्रो कर रहे हैं, एकोंड्रोप्लेजिया। नेक्स्ट हम आते हैं ग्रोथ चार्ट्स पे। तो ग्रोथ चार्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इन पे क्वेश्चंस आए हुए हैं। सबसे पहले इसे बोलते हैं road to health chart. Road to health chart क्यों बनाए गए थे हमारे ग्रोथ चार्ट? बेसिकली क्या होता है, बच्चा हमारे पास एक बार आता है, वो कहता है रोड टू हेल्थ चार्ट्स, तो बच्चा हमारे पास आता है कि हाइट नहीं बढ़ रही, फिर वो दूसरे डॉक्टर के पास जाता है, फिर तीसरे डॉक्टर के पास जाता है, वेट नहीं बढ़ रहा, कैसे पता चले? तो हम इन चार्ट्स पे प्लॉटिंग करना चालू हो गए थे। वी यूज टू प्लॉट कि इस एज पे इतना वेट था, and then we see how the weight is growing, where is the curve going. ये चार्ट्स बहुत सारी जगहों से पहले बनाने शुरू करे, बहुत सारी कंट्रीज़ में स्टडी हुई। हमारे पास national central of health survey का है, देन हमारे पास सेंटर ऑफ डिजीज़ कंट्रोल से चार्ट है, बट आजकल जो हम यूज़ कर रहे हैं लेटेस्ट चार्ट वो W H O health road to health charts हैं। ठीक है, तो डब्ल्यू एच ओ चार्ट्स में मल्टी सेंट्रिक स्टडी हुई थी, एम जी आर एस जिसे बोलते हैं, मल्टी सेंट्रिक स्टडी हुई थी। Six countries were a part of this study. माना गया था कि सारे बच्चे ब्रेस्ट फेड एडिक्वेटली हैं, एडिक्वेट एज पे कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग चालू करी गई थी। डिफरेंट कंट्रीज़ को लेना इसलिए ज़रूरी था कि डिफरेंट एथनिसिटीज़ के चार्ट्स को मिक्स करके बनाना था एक यूज़फुल चार्ट। तो ज़रूरी बात है कि India was a part of it. तो ये W H O charts are very well applicable in India as well. इसमें हम चार्ट्स देख लेते हैं दो तीन। बॉयज़ का चार्ट होता है ब्लू कलर का, गर्ल्स का चार्ट होता है पिंक कलर का। हाइट का चार्ट अलग है, वेट का अलग है, एज हेड सर्कमफ्रेंस का अलग है, बी एम आई का अलग है। तो ये मैंने लगाया है लेंथ का चार्ट, वेट फॉर लेंथ का चार्ट, जो कि हमारा सैम सीवियर एक्यूट मैल न्यूट्रिशन के लिए क्राइटेरिया होता है। तो इधर हमारी लेंथ है, इधर हमारा वेट है। तो इसमें हमने सपोजिंगली सत्तर बच्चे की सत्तर सेंटीमीटर हाइट है और उस पर बच्चे का वेट है, ये हमारा हमने मेजर करा पाँच के जी, ठीक है। तो सॉरी ये आठ के जी है, थोड़ा सा ब्लर्ड है, eight K Gs. Is it adequate और नॉट एडिक्वेट? तो अगर हम देखें कि पचहत्तर सेंटीमीटर अराउंड वन ईयर पे हाइट होती है, तो ये दस से ग्यारह महीने के बच्चे की हाइट है और आठ के जी वेट उसका एडिक्वेट है। पर अगर ये इस लाइन के बिलो फॉल कर रहा है, अगर ये हमारा चार्ट इस लाइन के बिलो फॉल कर रहा है, बिलो दिस लाइन, यानी बिलो थर्ड परसेंटाइल। पहले हम परसेंटाइल्स यूज़ करते थे, अब हम स्टैंडर्ड डिविएशन यूज़ करते हैं। बिलो थर्ड परसेंटाइल फॉल कर रहा है तो यानी द बच्चा इज़ नॉट हेल्दी, हमें कुछ करना है। अगेन अगर अभी तक बच्चा ऐसे ऐसे बढ़ रहा था और अचानक से स्टैटिक ग्रोथ हो जाती है तो भी हमें चिंता करनी है। बेशक से बच्चा थर्ड सेंटाइल के बिलो फॉल नहीं कर रहा पर ग्रोथ फॉल कर रही है तो भी हमें चिंता करनी है। नेक्स्ट हमारे पास इधर चार्ट्स हैं फीमेल्स के। ये हमारे जेड स्कोर चार्ट्स हैं, जिसमें जेड स्कोर यानी माइनस टू स्टैंडर्ड डिविएशन से कम, जो अभी हम बात कर रहे थे, ये रहा minus two standard deviation. Again ये हाइट के चार्ट हैं गर्ल्स के, तो अगर नीचे जा रही है ग्रोथ तो हमें चिंता करनी है, बढ़ते बढ़ते स्टैटिक हो गई तो हमें चिंता करनी है। तो क्वेश्चन क्या आता है कि रोड टू हेल्थ चार्ट्स किसे बोलते हैं? ग्रोथ चार्ट्स को बोलते हैं। सेकंड क्वेश्चन आता है कि कब उसमें हमें चिंता करनी है, either the line is below minus two standard deviation और less than three third centile, और the curve is falling downwards, और the curve is static for a very long time. In cases में हमें चिंता करनी है। बहुत समय तक कर्व एक ही जैसा रह रहा है या कर्व फॉल कर रहा है या बिलो थर्ड सेंटाइल है, ठीक है। सो ट्रू एंड फॉल्स में क्वेश्चन आता है। Next, growth charts growth monitoring के लिए यूज होते हैं, डायग्नोस्टिक टूल्स होते हैं।
ठीक है कि बच्चा सीवियर एक्यूट मालन्यूट्रिशन में तो नहीं फॉल कर रहा, इवैल्यूएट करने के लिए होता है और एक्शन लेने के लिए होता है। मेरे पास बच्चा आ रहा है तो पहले उसे मॉनिटर करने के लिए डायग्नोसिस भी बनाया कि भाई बच्चा तो सच्ची में शॉर्ट स्टेचर है, उसे बच्चे को इवैल्यूएट किया और फिर बच्चे पे एक्शन लिया। तो मॉनिटरिंग करी, डायग्नोज किया, इवैल्यूएट किया और एक्शन लिया। अब हम कुछ जल्दी से एमसीक्यूज डिस्कस कर लेते हैं। वन ईयर पे बच्चे का बर्थ पे वेट इतना था तो वन ईयर पे कितना होगा? Double at five months, triple at one year. तो the answer is seven point five K G. Very good. Next आप लोग बताएंगे, पॉज कर लिया करिए उसके बाद बताइए क्योंकि हम पढ़ चुके हैं। In a healthy child, head and chest circumference equals at what age? Very good, we have discussed it, nine to twelve months. Option में अगर वन ईयर है तो वो भी इक्वली गुड आंसर है। How much weight a newborn should gain after a successful feeding? ये भी हमने पढ़ा है, बताइए। twenty-five to thirty grams per day up to three months. So this is again there in the option. ये क्वेश्चन भी हमारा इजीली सॉल्व हो गया। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं rate of growth and development is differing according to the age of the child. मतलब हर एज पे डिफरेंट होता है ग्रोथ। पीडियाट्रिक नर्स बच्चे को ओपीडी में देख रही थी तो एज पर द सिस्टर उसे क्या-क्या पॉइंट्स याद रखने चाहिए? तो fast growth takes place during infancy and adolescent, of course this is true, हमने ये पढ़ा था। Head and the neurological tissue grow faster during the fetal and the infancy period, ये भी हमने पढ़ा था कि हेड ग्रोथ ज़्यादा होती है, केफेलोकॉडल ग्रोथ होती है, ट्रू। अब trunk grows more rapidly during the school years, ये हमने पढ़ लिया था, फॉल्स। ट्रंक ज़्यादा कब बढ़ती है? ट्रंक बढ़ती है प्री स्कूल्स में, टॉडलर्स में, लिम्स बढ़ते हैं स्कूल ईयर्स में। और slow growth takes place during toddler period through school age, ये भी ट्रू, infancy और प्यूबर्टी में ज़्यादा होती है। So the C is the answer. ये ऑप्शन सिस्टर को जी को याद नहीं रखना है। नेक्स्ट आते हैं maximum development of brain occurs during infancy period, ये भी हमने कर लिया था, अप टू टू इयर्स होता है बट infancy है तो infancy. हाइट वेलोसिटी की मैंने बात करी थी, टू टू टेन ईयर्स में क्या हाइट वेलोसिटी होती है? फोर टू सिक्स सेंटीमीटर। ये हमें याद रखना है कि इसमें थोड़ी कम होती है, फिर बाद में प्यूबर्टी पे टेन टू ट्वेल्व सेंटीमीटर्स हो जाती है, ऑलमोस्ट द डबल वेलोसिटी। अब what does it mean when we say that the baby has 25% of head circumference? बच्चे का हेड सर्कमफ्रेंस अभी वन ईयर पे, जैसे अगर हम बोलें सिक्स मंथ्स पे बच्चे का हेड सर्कमफ्रेंस 42 होना चाहिए, बट वो ओनली 25% ऑफ द नॉर्मल है। तो कहने का क्या मतलब है, इधर हम जो चार्ट्स देखते हैं, मैं चार्ट्स आपको दिखाती हूँ।
हम्म, ये चार्ट है हमारा परसेंटाइल का। तो वो बोल रहा है कि बच्चे का जो हाइट है वो सिर्फ, अ, जो हेड सर्कमफ्रेंस है वो 25% पे फॉल कर रहा है। तो इसका कहने का मतलब क्या है कि 25% पे बच्चे का फॉल कर रहा है। तो जब हमने 100 बच्चों का इस पे प्लॉट किया था तो जो 25 वाली लाइन थी, तो 25 children were less than this, 25 children इस लाइन से नीचे थे, 75% ऊपर थे। तो कहने का मतलब कि अगर बच्चे का ट्वेंटी फिफ्थ परसेंटाइल पे फॉल कर रहा है तो इट इज़ द लाइन कि 25% बच्चों का उससे कम है। ठीक है, तो अब हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं। कहीं पे भी डाउट हो तो आप क्लैरिफाई कर सकते हैं। तो ये हो गया 25%। 25% children will have head circumference more than that. Is it true? No. मैंने क्या किया है? Less than that. False. The child is having 25% of the normal head circumference? No. 25% of the normal head circumference नहीं है, twenty-fifth, 25 बच्चों का जितना था ना उतना है उसका head circumference. Have head circumference less than that. 25% have less than that. True. 75% will have head circumference less than that? No. 75% will have more than that. So हमारा करेक्ट आंसर है कि 25% of the children, 100 बच्चों का प्लॉट किया तो 25 बच्चों का उस लाइन से नीचे है। ठीक है, 25% of head circumference doesn't mean कि नॉर्मल से 25% कम, ये चार्ट्स की बात कर रहा है कि पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग कितना कम है। Which of the following is not true regarding the birth weight of the child? Birth weight of the child is less than 5% on day one require further investigation. No. अगर नॉर्मल से 5% कम है तो हमने तो एवरेज निकाला है ना दो पॉइंट सात चार, चार से 4 किलो तक, तो 5% प-, कम है तो हमें कुछ भी इवैल्यूएट नहीं करना। Typical birth weight of a newborn is 2.7 kg to 4 kg. True, ये हमने देखा था। ये हम बात नहीं करी कि न्यूबॉर्न जब पैदा होते हैं तो कितना वजन लूज करते हैं। तो इसका एक क्विक फॉर्मूला है टी टी टी। जो टर्म न्यूबॉर्न होते हैं वो 10% of the body weight gain कर, अ, लूज करते हैं इनिशियल, अ, 3 टू 5 डेज में, and by 10th day of life वो गेन कर लेते हैं। ठीक है, by 10th day of life ये गेन कर लेते हैं। तो newborns lose 10% of the birth weight by 3 to 4 days, true. इधर ही अगर हम प्री टर्म की बात करें, जो बच्चे छोटे पैदा हो जाते हैं, तो प्री टर्म बच्चे अराउंड अबाउट 10 टू 14% वेट लूज करते हैं और अगेन गेन भी 14 डेज तक करते हैं।
ठीक है, तो ये ज़्यादा वेट लॉस करते हैं क्योंकि इनकी स्किन पतली होती है, सरफेस एरिया ज़्यादा होता है। Newborns gain the lost birth weight by 10th day of life, true. So we found the false answer which is not true, कि अगर 5% कम है तो हमें इवैल्यूएट नहीं करना। Incorrect statement regarding the height and length. Length of the baby at the time of birth is 45 to 51, true, हमने पढ़ा था 48 to 50 approximate. Length of the baby doubles at 4 years, true, 4 years पे double, 12 years पे triple. Height of the child will increase till the closure of the epiphysis, ये ट्रू है। जब हम बोलते हैं प्यूबर्टी खत्म हो रही है तो हाइट रुक जाती है क्योंकि एपिफाइसिस जो होते हैं बोन्स में वो क्लोज हो जाते हैं, true. Rate of growth of height is greatest during the toddler period, false, बार बार ही बोल रहे हैं, infancy and then puberty. So toddler period में रेट कम होता है, फॉल्स आ गया। बेस्ट मेथड फिजिकल examination का, प्रॉक्सिमल से डिस्टल करें, हेड टू टो करें, या फिर लीस्ट टू मोस्ट इंट्रूसिव, या फिर पेट से सर तक करें। कोई भी छोटा बच्चा या आता है हमारी ओपीडी में तो हम एकदम मेथड फॉलो नहीं करते कि पहले यार सर करना है फिर पैर करना है, नो। मोस्ट इंट्रूसिव लास्ट में करते हैं, लीस्ट इंट्रूसिव सबसे पहले करते हैं। मतलब देख लिया सबसे पहले रेस्पिरेटरी रेट मैंने काउंट कर लिया, फिर धीरे धीरे मैंने हल्का सा स्टेथ लगा के सुन लिया, बाद में मैं रिफ्लेक्सेस करूंगी बच्चे के, मोरोज रिफ्लेक्स, ताकि बच्चा रोना शुरू ना होए। तो अप टू 2 इयर्स 3 इयर्स हमें याद रखना है कि सबसे ज़्यादा जो स्टिमुलेट करता है ना पार्ट, वो सबसे लास्ट में करना है बच्चे का, क्योंकि रोने लग जाएगा तो मैं तो रेस्पिरेटरी रेट काउंट ही नहीं कर पाऊंगी। All among the following indicate principles of normal growth except principles of normal growth, proximal to distal, general to specific. पहले जनरलाइज हाथ हिलता है, फिर लिखना शुरू कर लेता है, स्पेसिफिक हो जाता है, ऊपर से नीचे तक होती है, केफेलोकॉडल होती है, सर से पैर तक होती है, हमने पढ़ लिया। फिजिकल टू साइकोलॉजिकल, नो, बच्चे का दिमाग और बच्चे का शरीर एक साथ बढ़ता है, बच्चा हाइट भी बढ़ा रहा है, बच्चा डेवलप भी हो रहा है, सो growth and development साथ साथ होती है। ऐसा नहीं है कि फिजिकल पहले हो गई, साइकोलॉजिकल बाद में हो गई। ये इंस्ट्रूमेंट हमने देखा था, इसे क्या बोलते हैं? यस, वेरी गुड। इन्फेंटोमीटर है नहीं, इलेक्ट्रॉनिक वेइंग स्केल नहीं, हार्पेंडन्स कैलिपर जो हम स्किन फोल्ड थिकनेस के लिए यूज करते हैं नहीं। This is Salter scale, also known as spring beam balance. तो I think this is your last question. हमने बहुत सारे एमसीक्यूज डिस्कस किए, बहुत हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस किए, रिलेट करके पढ़िए, घर जाके इसी टॉपिक से रिलेटेड जल्दी जल्दी एमसीक्यूज कर लीजिए, तो ये टॉपिक आपका प्रिपेयर हो जाएगा। Thank you for listening to me and I will come up with the more videos इसी चैनल पे। So keep watching, keep learning. बहुत सिंपल तरीके से हम pediatric nursing और न्यूट्रिशन को कवर करेंगे। Thank you so much.